कौन सा है देश में सबसे बड़े नाम वाला स्टेशन? अजब रेलवे स्टेशन की, देखिए गजब कहानिया देश में फैले पट्रियों के जाल, यानि इंडियन रेलवे, देश की लाइफ लाइन है कोरोना में हम सब ने देखा, जब रेल के पहिये थमे, तो देश की रफतार भी थम गई भारत में ज्यादा तर लोग रेल के माध्यम से ही सफर करते हैं दुनिया के सबसे बड़े रेल नैटवर्कों में भारती रेल शुमार है बात करें सफर की, तो लाखों लोग हर रोज रेल में चड़ते उतरते हैं देश की अर्थ विवस्था में भी भारती रेल का अहम योगदान है देश में DFC कोरीडोर का निर्मार इसी को देखते हुए किया जा रहा है जिस पर केवल मालगालिया ही चलेंगी आज हम आपको कुछ ऐसे स्टेशनों के बारे में बताने जा रहे हैं जो अपने नाम की वज़े से बहत खास है यानि इनके नाम ही कुछ ऐस तरह हैं जिन्होंने इने खास बना दिया है साथ ही हम आपको भारती रेलवे से जुड़े कुछ और रोचक तथे भी बताएंगे चलिए तो शुरुआत करते हैं देश के सबसे बड़े नाम वाले स्टेशन से तो आपको बता दें कि सबसे बड़े स्टेशन में नाम है वेंकट नार सिमा राजू वेरी पेटा स्टेशन यह आंधर प्रदेश में और तमिलनाडू के बॉर्डर पर है 28 अक्षर का यह सबसे बड़े नाम वाला स्टेशन था लेकिन 2017 तक लोग इस स्टेशन के नाम के आगे उपसर्क श्री जोडते हैं जिससे यह तीन अक्षर और लंबा हो जाता है और यह स्टेशन अपने नाम के वज़ाई से ही इतना फेमस है साल 2017 में जब मुंबई के छत्रपती शिवाजी टर्मिनस रेलवे स्टेशन के नाम में महराज को एड़ गया गया तो छत्रपती शिवाजी महराज टर्मिनस रेलवे स्टेशन 33 अक्षरों के साथ देश के सबसे बड़े नाम वाला स्टेशन मन गया अब भी ये स्टेशन नाम के मामले में दूसरे पायदान पर है तो आप सोच रहे होंगे कि या आखिर सबसे बड़े नाम वाला स्टेशन कौन सा है तो आपको बताते हैं कि देश में सबसे बड़े राम वाला स्टेशन चेन्नई है क्योंकि 5 अपरेल 2019 को चेननी रेलवे स्टेशन को तमिल्लारू के लेजेंडरी एक्टर डॉक्टर M.G. रामचंदरन का नाम दिया गया इस तरह चेननी सेंटरल का नाम पड़ा पुरातची थलाईवर डॉक्टर M.G. रामचंदर सेंटरल रेलवे स्टेशन इसके नाम में 57 अक्षर है अब आपको बताते हैं कि देश में सबसे छोटे नाम वाला स्टेशन कौन सा है तो आप जान लीजिए कि देश में सबसे छोटे नाम वाले रेलवे स्टेशन में इब है जो अडिसा के जार सुगडा में सिर्फ इब रेलवे स्टेशन का नाम सिर्फ दो अक्षरों में ही सिमठ जाता है इस स्टेशन से ज्यादा ट्रेन नहीं निकलती उनका स्टॉपेज भी सिर्फ दो मिनिट का ही होता है ये हावडा नाकपूर मंबई रेलवे लाइन पर मजूद है इस स्टेशन पर सिर्फ दो ही प्लेटफॉर्म बने हुए है इस लोगपिरिय स्टेशन का नाम इब नदी से लिया गया है जो कि महा नदी की एक सहायक नदी है भारत का सबसे लंबा रेलवे स्टेशन गोरकपूर है इसकी लंबाई करीब 1366 मीटर है महीं भारत का सबसे छोटे रेलवे स्टेशन आंधर प्रदेश के गुंटूर जुले में है इसका नाम पेनु मूरी रेलवे स्टेशन है कहा जाता है कि इस station पर कोई platform ही नहीं इसके साथ ही क्या आप जानते हैं कि भारती रेलवे में चार यूनेस को मानिता प्राप्त विश्व धरोहर हिस्तल हैं भारती रेलवे का सबसे व्यस्त रेलवे station हावडा जंक्शन है जिसमें सबसे अधिक platform है इस खबर में भी इतना ही आप बने रहें वन इंडिया के साथ